तो दोस्तों यहाँ पे आप ये देख पा रहे हैं। चलें अब और इनके कुछ कारण जानना चाह हम लोग देखेंगे। अब थोड़ा हिस्ट्री में घुसते हैं कि पहला कांवड़ जो है कहाँ से और किसने शुरुआत की थी, ठीक है ना, उसका थोड़ा सा इतिहास खोजते हैं। अब मीडिया हाउसेस में क्या चल रहा है उनके माध्यम से जानेंगे, क्योंकि किसी भी धार्मिक ग्रंथ में कांवड़ का कुछ भी ए बी सी डी तक नहीं है। कांवड़ यात्रा है ही नहीं दोस्तों। ये पूरा का पूरा कांवड़ यात्रा जो है एक भ्रम पैदा किया गया है आज़ादी के बाद से। उसके पहले तो आपको पता है कि गले में क्या बांधा जाता था, तो अब अब पढ़े लिखे हो गए तब प्यार से बंधवाया जाएगा, अब प्यार से भक्ति का नाम देके। तो अब चले देखते हैं कि पहले कांवड़िया ये लोग क्या बताते हैं या कितनी सच्चाई है। कैसे हुई थी कांवड़ यात्रा, कौन थे पहले कांवड़िया। पहला कहानी इन लोगों ने क्या प्रचारित किया है, हवा हवाई फायर जो मारा है गोला, ये सुनिए। परशुराम परशुराम थे पहले कांवड़िया। अब अब ये बताइए कि परशुराम जो है वो पहला कांवड़िया कैसे हो जाएगा। सुनिए, कुछ विद्वानों का मानना है कि सबसे पहले भगवान परशुराम ने उत्तर प्रदेश के बागपत के पास स्थित पूरा महादेव का कांवड़ से गंगा जल लाकर जलाभिषेक किया था। परशुराम इस प्राचीन शिवलिंग का जलाभिषेक करने के लिए गढ़मुक्तेश्वर से गंगा जी का जल लाए थे। आज भी इस परंपरा का पालन करते हुए सावन के महीने में गढ़मुक्तेश्वर से जल लाकर लाखों लोग पूरा महादेव का जलाभिषेक करते हैं। गढ़मुक्तेश्वर का वर्तमान नाम वज्रघाट है। अब इसकी सच्चाई क्या है दोस्तों, ये देख लीजिए। परशुराम कब था? परशुराम का कोई आर्कियोलॉजिकल evidence तो है नहीं, परशुराम का कोई सबूत है नहीं। तो परशुराम तो है एक काल्पनिक कैरेक्टर, चरित्र। इसको किसके साथ इन्होंने जोड़ा? तो उत्तर प्रदेश के बागपत स्थित। अब आपको पता होगा कि जब देश आज़ाद हुआ था तो जिसको आज उत्तर प्रदेश कहा जा रहा है उसका नाम उत्तर प्रदेश उस समय नहीं था, ठीक है ना। उस समय इसका नाम उत्तर प्रदेश भी नहीं था, इसको नॉर्थ प्रोविंस ऐसे कहा कुछ जाता था, लेकिन इसका नाम उत्तर प्रदेश नहीं था। आज़ादी के बाद इसका नाम पड़ा है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ये सब आज़ादी के बाद नाम आए हैं। अब ये जो जगह है बोल रहा है कि उत्तर प्रदेश के बागपत, बागपत नाम कब आया है, ये सारे नाम नए हैं। तो ये बताइए कि फिर परशुराम का इन जगहों से क्या मतलब हो गया। अब दूसरी बात ये देखिए कि पूरा महादेव के कांवड़ से गंगा जल लाकर जलाभिषेक किया था, मतलब परशुराम जो है उत्तर प्रदेश के बागपत जिला में रहता था। अब बता दे वहां पे अगर उत्तर प्रदेश जब नाम आया है और यहाँ पे अगर परशुराम रह, आकर जलाभिषेक किया था, तब परशुराम का वंशज कौन है, किस कौन लोग जो अपना दावा कर रहे हैं कि परशुराम उनका वो है पूर्वज है, आके उसका वंशावली दिखा दें।
कब था, किस सन में था, कितने साल पहले था, साबित कर देना। जब इतने नए नाम, आज़ादी के बाद के नए नाम जो रखे गए हैं, वहां पे आके ये जलाभिषेक कर रहा है, इसका मतलब कि आज़ादी के समय होगा या उसी के आसपास होगा तभी ना। अब दूसरा बात देखिए, परशुराम इस प्राचीन शिवलिंग का जलाभिषेक, भारत में सबसे प्राचीन शिवलिंग, कितना पुराना है शिवलिंग? भारत में तो शंकराचार्य से पहले शिवलिंग भी नहीं पाया जाता था। शंकराचार्य ने बौद्धों के जो स्तूप होते थे उनको शिवलिंग कहना शुरू किया, वहां से शिवलिंग की प्रथा शुरू हुई। जो बौद्ध, बौद्धों के जो स्तूप थे, छोटे स्तूप थे, या उनके जो अष्टाच, जो अष्ट चक्र जो वो होते हैं, शिवलिंग होते हैं, पाए होते हैं, उसको उसने शिवलिंग कहना शुरू किया। तो वहां से शुरू हुआ ये चीज। उससे पहले तो भारत में स्तंभ पाए जाते थे, शिवलिंग तो था ही नहीं। तो जल जलाभिषेक कब कर दिया है? सबसे पहला जलाभिषेक तो फिर शंकराचार्य को करना चाहिए था। सुना है कभी आपने कि शंकराचार्य ने कहीं जाकर जलाभिषेक किया? अरे जब शैव मार्ग का पहला संस्थापक शंकराचार्य है, उसने आज तक कभी किसी शिवलिंग पर जाकर जलाभिषेक नहीं किया, तो परशुराम परशुराम कब कर दिया? अब परशुराम वगैरह अगर इससे पहले थे तो ये सब काहे नहीं शिवलिंग पर करते थे जाकर? और पूरे भारत में शिवलिंग पर लोग जाकर पहले जल क्यों नहीं ढारते थे, क्यों नहीं लगाते थे? सारे के सारे टेम्पल मंदिर तो बौद्धों के महाविहार है, उससे पहले फिर ये कहाँ प्रथा थी? अगर ये पहला कांवड़िया था परशुराम, तो अब ब्राह्मण क्यों नहीं जाते हैं? अगर परशुराम जो है, ब्राह्मण कहते हैं कि परशुराम हमारा वो है, देवता है, तो भैया सारे ब्राह्मण को जाके फिर जल वहां पे डालना चाहिए था ना, जलाभिषेक करना चाहिए था। लेकिन जैसा वरुण जी ने भी यहाँ अभी पूछा था कि भाई ये बताओ इसमें कितने ब्राह्मण है, और सर्वे किया था नेशनल दस्तक के शंभू कुमार जी ने, ये तीन चार साल पहले सर्वे किया था, इस बार भी ये लोग हमेशा सर्वे करते रहते हैं। ब्राह्मण एक खोजने से नहीं मिलता है वहां पे, सारे के सारे बहुजन वर्ग। अब इसी से समझ चाहिए कि कितना बड़ा घालमेल है ये। कहने को बता दिया कि परशुराम जी किए थे, अब ब्राह्मण एक भी नहीं जा रहा है, जा रहा है सारा बहुजन। इसी से समझ जाइए कि कैसे बेवकूफ बनाते हैं। अब देखिए ये चीज देखिए, गढ़ मुक्तेश्वर से जल लाकर लाखों लोग पूरा महादेव का जलाभिषेक करते। तो भैया लाखों लोग कौन कौन है ये लाखों लोग? ब्राह्मण है ये? अगर ब्राह्मण जो है, ब्राह्मण शुरुआत किया था, परशुराम अगर ब्राह्मण था, वो शुरुआत किया, सारे ब्राह्मणों को जाना क्यों नहीं जाते ब्राह्मण? एक भी ब्राह्मण नहीं मिलेगा आपको। ये सच्चाई है दोस्तों। अब दूसरा देखिए, ये तो ऐसे ही गलत हो गया। दूसरी बा, दूसरी बात आते हैं श्रवण कुमार पे।
श्रवण कुमार थे पहले कांवड़िया। अब एक दूसरी कथा बताई जाएगी कि श्रवण कुमार जो हैं वो अपने माता पिता को कंधे पर लटका के लेके जा रहे थे। सुनिए क्या कर रहे हैं। ये कह रहे हैं, वहीं कुछ विद्वानों का कहना है कि सर्वप्रथम त्रेता युग में श्रवण कुमार ने पहली बार कांवड़ यात्रा की थी। माता पिता को तीर्थ यात्रा कराने के क्रम में श्रवण कुमार हिमाचल के ऊना क्षेत्र में थे। सुन लीजिए, हिमाचल के ऊना क्षेत्र में थे, जहां उनके अंधे माता पिता ने उनसे मायापुरी यानी हरिद्वार से गंगा स्नान करने की इच्छा प्रकट की। माता पिता की इस इच्छा को पूरी करने के लिए श्रवण कुमार अपने माता पिता की कांवड़ में बैठाकर हरिद्वार लाए और उन्हें गंगा स्नान कराया। वापसी में वे अपने साथ गंगा जल भी ले गए। उसे ही कांवड़ यात्रा की शुरुआत माना जाता है। आइए, पूरी फेंक स्टोरी है दोस्तों। अब ये बताइए कि श्रवण कुमार जो है, श्रवण कुमार अगर त्रेता युग में था, त्रेता युग में था, किसके समय में था? दशरथ के समय में, राम के बाप के समय में था। राम के बाप जो थे, राम के पिताजी जो थे, मतलब अब कहने के तो पिताजी कहा जाता है, भले ही रामायण में लिखा है कि खीर खाने से उनका जन्म हुआ था, लेकिन कहने को तो पिताजी वही थे, दशरथ जी। तो दशरथ जी जो थे वो क्या करते हैं, उनके समय में श्रवण है त्रेता युग में। और त्रेता युग में बताइए हरिद्वार नाम का कोई जगह था? बता दीजिए। ये कहानी ही पूरा चोरी का माल है दोस्तों। ये कहानी कहाँ से कॉपी की गई है मैं आप लोगों को बताता हूँ। उस समय हिमाचल का ऊना क्षेत्र बता रहा है ना, न हिमाचल नाम था ना ऊना नाम था उस समय, ठीक है ना। मायापुरी यानी कि हरिद्वार, हरिद्वार को मायापुरी बता रहे हैं। ये पूरा का पूरा कहानी लिया गया है, बौद्धों की जातक कथा है, उसका नाम है साम जातक कथा। उसमें साम नाम का एक श्रमण रहता है और वो श्रमण जो है वो प्रवज्ञा ग्रहण कर लेता है। उसके माता पिता जो हैं वो बड़ा लाड़ प्यार से उसको पाल के रखे रहते हैं। अब अब क्या होता है कि जब वो घर पे आता है तो उसके माता पिता एक दिन जब जंगल जा रहे थे और वहां से फल वल लेके आ रहे थे, तब तक बारिश होने लगी और बहुत गरजने लगा, तो वो पेड़ के नीचे छुप गए। तब तक एक सांप आता है, नाग आता है और वो फुफकार मारता है और उसके फूंक से वो उसका जो विष होता है इन दोनों के आंखों पे पड़ता है, दोनों हो जाते हैं अंधे। आ दोनों अंधे हो जाते हैं। अब जो शाम कुमार है वो अपने घर से आता है खोजने के लिए इनको कि भैया कहाँ गए पिताजी हमारे, दोनों दिखाई नहीं दे रहे, दिखाई नहीं दे रहे हैं। खोजते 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 वो जाता है तो देखता है कि यार वो तो दोनों अंधे पड़े हैं। उन दोनों को किसी तरह हाथ पकड़ के लाता है। फिर कहता है कि पिताजी अब मैं ना भले ही प्रवज्ञा ग्रहण कर लिया हूँ, अब मैं जंगल नहीं जाऊंगा, क्योंकि बौद्धों में एक, एक चीज थी कि वो रहते जंगल में थे, आदिवासी भाई लोगों के साथ रहते थे हमेशा बौद्ध।
वो क्या करते थे कि प्रवज्ञा ग्रहण करते थे, श्रमण बन जाते थे, जंगल में जाके बैठ के रहते थे। अब ये कहता है, कसम खा लेता है कि अब मैं भले ही प्रवज्ञा ग्रहण कर लिया हूँ, लेकिन अब चूंकि आप लोग अंधे हो गए हैं तो आप दोनों को मैं, आप दोनों के साथ रहूंगा, आपकी सेवा करूंगा। और डेली जाता था, पानी वानी भर उर के लाता था, फल उल अब ये लेके आता था। एक दिन जाता है तो काशी का एक राजकुमार जो है वहाँ का राजा आया रहता है, वो तीर चला रहा होता है। उसको लगता है कि कोई हिरन उरन है और वो जो है पानी निकाल रहा है, मार देता है, तीर लग जाता है इसको छाती पे, मर जाता है ये बेचारा, वहीं पे गिर के मूर्छित होकर पड़ जाता है। अब जाता है तो देखता है कि ये तो लड़का यहीं पड़ गया है। अब यहाँ पड़ गया है तो वो राजा कहता है कि अब क्या करें, अब क्या करें हम, हे मैंने तो बड़ा अनर्थ कर दिया, एक बच्चे को मार दिया। वो, वो थोड़ा सा उसकी जान रहती है। अब वो लड़का कहता है कि शाम जो है कहता है कि देखो आपने मुझे, मैंने क्या गलती की थी, आपने मार दिया, मेरे पिताजी प्यासे हैं, आप एक काम करो पहले पानी ले जाकर उनको दे आओ। राजा बड़ा डरता है, डरते डरते जाता है, उनके माता पिता के पास जाता है, जाकर उनको वो कहता है कि देखिए ये पानी लीजिए पीजिए। वो सब आहट से पहचान जाते हैं कि ये मेरा बेटा नहीं है, कोई और है। फिर जब उनको पता लगता है, बताता है धीरे से कि आपका बेटा मर गया है, तो वो रोने लगते हैं, माँ उसकी रोने लगती है, पीटा थोड़ा ढाढ़स बनाता है, फिर उनको लेकर वो हाथ पकड़ के ले जाता है वहाँ पे जहाँ वो मरे रहते हैं। फिर उसकी माता बोलती है कि भाई ये जो है मेरा लड़का को आपने ये कर दिया, क्या हम लोगों ने इतना गलत किया था, ये किया था। फिर वो लड़का जी उठता है। तो बौद्धों की जो जातक कथाएं होती थी वो कहानियां इस तरह से पिरोई जाती थी जैसे नाटक होता है, कि उसमें अंतिम में थोड़ा अच्छा होता था। ऐसा नहीं होता था कि मतलब मर गया तो मर ही गया। जैसा इन लोगों ने श्रवण अपने रामायण में दुख भरी कहानी इसी की कॉपी पेस्ट उठा के चेप मार दी, उसमें रामायण में डाल दी, इसको शाम को श्रमण बना दिया। और राजा को जो काशी का राजा हुआ करता था उसमें काशी नरेश ही आता है पूरे जातक कथा में, उसको जबरदस्ती का इन्होंने अयोध्या का राजा बना दिया। अब बताइए राजा दशरथ जो है अयोध्या से ऊना गया था, हरिद्वार गया था क्या वहां से, अयोध्या से शिकार खेलने, कि हरिद्वार में आके यात्रा करा रहा था, अपने हिमाचल से हरिद्वार आया था श्रवण कुमारा, वहां पे आके तीर मार दिया। कितनी बेवकूफी भरी बात है। ये पूरा कापी ही यहाँ से उठा के चिप मारा इन लोगों ने साम जातक कथा से। तो ये पहला कांवड़िया, कांवड़िया था, कांवड़ धो रहा था, अरे अपने घर में था, इन्होंने जबरदस्ती की कहानी बना दी है। ये पूरी फेक कहानी है। एक चैनल है सम्यक कल्चर, तो सम्यक कल्चर पे आप जाइएगा, उन्होंने कुछ जा, जातक कथाओं का पूरा एक सीरीज बना रखा है, उसमें साम जातक कथा उन्होंने बना रखा है, बड़ा अच्छे से उन्होंने प्रेजेंट किया हुआ है, उसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। सम्यक कल्चर नाम है चैनल का, जातक कथा है उसमें अक्सर हाँ वो उसमें देती रहती हैं, सुनाते रहती हैं, तो वहां से आप लोग देख लीजिएगा।
चलें, अब श्रवण कुमार के बाद से यहाँ पे तीसरा नंबर ये लोग क्या कहानी कहते हैं, भगवान राम ने की थी कांवड़ यात्रा की शुरुआत। अरे भैया, श्रवण जब इसका बाबूजी के समय में था, अगर था तो राम कैसे पहला कांवड़िया हो जाएगा, कैसे हो जाएगा? अब सुनिए क्या कह रहे हैं। कुछ मान्यताओं के अनुसार भगवान राम पहले कांवड़िया थे। उन्होंने बिहार के सुल्तानगंज से कांवड़ में गंगा जल भरकर बाबा धाम में शिवलिंग को जलाभिषेक किया था। अब जरा ये बताइए कि सुल्तानगंज का नाम आया है सुल्तानों के आने के बाद, और सुल्तान तो थे मुस्लिम, तो सुल्तानगंज में राम जी आ जाएंगे जल ढारने के लिए? बताइए। शिवलिंग तो बनना पहली बार शुरू हुआ नौवीं सदी के बाद, वो भी बना नहीं था, बौद्धों के ही स्तूपों को शिवलिंग कहना शुरू हुआ, बनना तो बहुत बाद में आया है, उस समय से कहना शुरू हुआ। तो ये भी पूरी कहानी झूठी हो गई, क्योंकि इसके पहले ही इन्होंने श्रवण कुमार को भी बोला था। इसी तरह से राम के समय में ही परशुराम था, तो वो भी कहानी झूठी हो गई। <clears throat> अगर राम जो है शिवलिंग, शिव पर अगर गंगा जल भर के डालता, तो ये आजकल शिवलिंग पर जो दूध डलवा रहे हैं, ये दूध डाला जाता है? बताइए आप लोग हमें, इतना दूध दूध जो बहवा रहे हैं, ये सब लोग कहानी में सुनाया जा रहा है गंगा जल ढार दिया, गंगा जल ढार दिया है। कोई कोई ऐसा कैसे हो सकता है? राम अगर होते तो वो इतने बेवकूफ थोड़े होते कि गंगा ही जिसके जटा से निकल रही है उसी में से पानी उठा के ले जाके उसी के ऊपर डाल देते हैं, हैं? और देखिए फोर्थ नंबर, राम ने की थी इस परंपरा की, रावण ने की थी इस परंपरा की शुरुआत। भाई कहानी कहानी सीखना हो ना तो इन लोगों से सीख लीजिए। कभी परशुराम, कभी श्रवण, श्रवण, कभी राम, और राम नहीं तो रावण, राम नहीं तो रावण से करवा लो, जो जिसका मानने वाला हो सबको इसमें लपेट दो। अब ये देखिए, पुराणों के अनुसार कांवड़ यात्रा की परंपरा समुद्र मंथन से जुड़ी है। तो नहीं बता देते ना कौन से पुराण के अनुसार, ये भी बता देते। समुद्र मंथन से निक, निकले विष को ही पी, पी लेने के कारण भगवान शिव का कंठ नीला हो गया और वह नीलकंठ कहलाए, परंतु विष के नकारात्मक प्रभावों से शिव को घेर लिया। अच्छा जी, शिव को विष के नकारात्मक प्रभावों से मुक्त कराने के लिए उनके अनन्य भक्त रावण ने ध्यान किया। सुन रहे हैं आप, रावण ध्यान किया। शिव महाकाल अभी बोल रहे थे कि काल काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का, और रावण आ रहा है, इनको वो विष धर लिया है तो छुटकारा दिलाना है। तत्पश्चात कांवड़ में जल भरकर रावण ने, कहां से, श्रीलंका से आया था, मतलब उसके पास तो पुष्पक विमान था ना, मन से गति से, तो पुष्पक विमान छोड़ के वो जल भर के कांवड़ पर ढर के लेके आया था। भाई कहानी इन लोगों से सुनिए, सुनना हो तो। जल भरकर रावण ने पूरा महादेव स्थित शिव मंदिर में, बताइए उस समय मंदिर भी बना करता था। सुन रहे हैं आप, त्रेता युग में राम के समय में, रावण के समय में मंदिर बना करता था। कितना समय पहले था त्रेता युग? कितना समय पहले था? सत्रह लाख साल पहले, साढ़े दस लाख साल पहले, पंद्रह लाख साल पहले मंदिर बना करता था। कहानी सुन लीजिए, शिव मंदिर था। शिव मंदिर में शिव जी का जल अभिषेक किया था। ऐसे ही गलत हो गया, शिव का कोई मंदिर ही नहीं है, कोई मंदिर, एक टेम्पल नहीं है। सारे टेम्पल जो है पिछले वन थाउजेंड ईयर्स के अंदर बनाए गए हैं। बौद्धों के जितने भी पुराने जो महाविहार थे उन्हीं का ब्राह्मणीकरण किया गया है, कोई मंदिर नहीं हुआ करता था। इससे शिव जी के विष के नकारात्मक प्रभावों से मुक्त हुए और वहीं से कांवड़ यात्रा की प्रारंभ परंपरा प्रारंभ हो गई। बताइए, पानी ढार दोगे तो किसी के गले का वो प्रभाव कैसे खत्म हो जाएगा? हुँ? कितना कहानी बना रखे हैं सब। लोग इसी में मस्त हैं, व्यस्त हैं, दिमाग लगाने का पता नहीं, दिमाग जो है उसका कभी इस्तेमाल भी करेंगे या कभी बिकना होगा तो सबसे महंगे दाम में बिक जाएगा। इस्तेमाल किए रहेंगे तब तो कम है ना, तब तो सेकेंड हैंड होगा ना। इस्तेमाल ही नहीं करेंगे कभी दिमाग तो वो तो पूरा का पूरा वैसे का वैसे ही भरा हुआ है, सबसे महंगे दामों में बिकेगा। तो ये परलोक तभी तो सुधार रहे हैं ना कि इनका दिमाग सबसे महंगे दामों में बिकेगा, इस्तेमाल तो करना नहीं है। पांचवा नंबर है, देवताओं ने सर्वप्रथम शिव का किया था जलाभिषेक। लीजिए एक और कहानी सुन लीजिए। कुछ मान्यताओं के अनुसार समुद्र मंथन से निकले हलाहल के प्रभावों को दूर करने के लिए देवताओं ने शिव पर पवित्र शिव पर पवित्र नदियों का शीतल जल चढ़ाया था। सभी देवता शिवाजी शिव जी पर गंगा जी से जल लाकर अर्पित करने लगे। सावन मास में कांवड़ यात्रा का प्रारंभ यहीं से हुआ। अरे ढपोर शंखो, कौन कहानी ये सब बनाता है? अरे शिव, तो फिर ये कहानी क्यों तुम लोगों ने बना दी कि शिव के जटा से ही गंगा निकलती है? उनको अकल बुद्धि नहीं था, तुम लोग को अकल बुद्धि नहीं था। घर में अगर कोई घर बनाता है, घर में अगर उसके वाटर का वो है कि अगर आग वाग लगेगी तो वाटर ऊपर से गिरने लगेगा, ऊपर से व्यवस्था है वाटर का, तो अब जब है तो बाहर से दूसरे दूसरे घर से ढो ढो के लाओगे वहां पे वाटर डालने के लिए, या उसका ही जो सेफ्टी वो है वो ऑन कर दोगे, सेफ्टी पिन जो है वाटर का ऑन कर दोगे कि वहीं से पानी गिरने लगेगा और वो भी शुद्ध जल गिरेगा, है? कैसी बेवकूफी भरी बातें इन लोगों ने लिख रखी है दोस्तों, देख लीजिए ये अकल। इस तरह से मतलब उल्टी सीधी कथा कहानियां बना के रेफरेंस तक नहीं है कि किस वेद में लिखा गया है। ये बताते हैं ना कि वेद हमारा सबसे पुराना है, तो भैया शिवजी अगर पुराने होंगे, तुम्हारे राम परशुराम श्रवण कुमार और ये रावण पुराना होगा, तो तुम्हारे वेद वेद में तो लिखा होना चाहिए था, उपनिषद में लिखा होना चाहिए था, क्यों नहीं लिखा है? रामायण में लिखा होना चाहिए था, महाभारत में लिखा होना चाहिए था, गीता में लिखा होना, क्यों नहीं लिखा है? पुराणों तक में नहीं लिखा है दोस्तों, कहीं नहीं लिखा है। अब पुराण तो ये अंग्रेजों के समय तक लिखे हैं। यानी कांवड़ यात्रा जो है ये बहुत ही तुरंत की शुरू की गई एक कथा कहानी, एक परंपरा है जिसमें जबरदस्ती बहुजन वर्ग को फंसाया गया है। अब सवाल आता है कि भैया क्यों ऐसा क्यों किया गया? अगर ये सब कहानियां झूठी है, बहुजन इतना आसानी से क्यों फंस गया, क्यों ऐसा कराया गया, क्या कहानी हो सकती है असली? अब ये देखिए मीडिया हाउस कुछ और ये बात भी लिख रहे हैं कि कांवड़ यात्रा करने से कोई लाभ होता है कि नहीं, जरा ये भी पढ़ लीजिए, एक नजर इस पे भी डाल लेते हैं। यदि मान्यता के अनुसार कहें तो कांवड़ यात्रा करने से, करने से अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता, परंतु हिंदू धर्म के पवित्र सदग्रंथों में इसका कोई प्रमाण नहीं मिलता है। सुन लिया आपने? मीडिया हाउस भी ये बात कह रही है कि किसी भी हिंदू धर्म ग्रंथ में कहीं भी इसका प्रमाण नहीं मिल रहा है। ऐसे लोग कह देते हैं कि अश्वमेध यज्ञ जितना वो मिलेगा, फल मिलेगा, लेकिन कहीं ये बात लिखी हुई नहीं मिलती है। कांवड़ यात्रा सावन के महीने में की जाती है और सावन के महीने में बहुत से जीवों की उत्पत्ति होती है जो हमारे यात्रा करने से पैरों तले कुचलकर मर जाते हैं। देख लीजिए आप कहानी। सावन में तो सांप निकल निकल के बाहर निकलता है, घरों से बाहर निकलता है, कीट पतंगे आते हैं। अब इसमें तो जीवों को ये मार रहे हैं, कौन सी यात्रा हो रही है, तो खुद ही मीडिया हाउस लिख रहा है। और सुनिए आगे, संतों का कहना है कि सावन के महीने में तो घर से बाहर भी कम ही निकलना चाहिए ताकि जीव हत्या के पाप से बच सके। लो भाई साहब, ये तो खुद ही आपस में ही लड़ मरे ये लोग। कोई कह रहा है कि नहीं यात्रा करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, कोई कह रहा है करनी चाहिए। और सुनिए, क्योंकि जितने जीव प्रतिदिन हमसे मरते हैं उससे कई गुना अधिक जीव सावन के महीने में यात्रा के दौरान एक ही दिन में मर जाते हैं, जिसका पाप यात्री को लगता है। लो भाई साहब, और कहानी सुनो। तो कांवड़ यात्रा करना बिल्कुल व्यर्थ है, क्योंकि इससे हमें लाभ की बजाय उल्टा हानि ही होती है। और यदि मान भी ले कि कांवड़ यात्रा करने में अश्वमेध यज्ञ का पुण्य मिलता है, तो पुण्य तो एक हुआ, पर करोड़ों जीवों की हत्या का पाप अलग से लग जाएगा। तो ये आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मीडिया हाउसेस भी ये बातें जो है दबे छुपे ये बात भी कहती है कि इससे फायदा नहीं मिलता।